कई माँ बाप मेरे पास आते हैं यह शिकायत लेकर कि उनको लग रहा है कि जो उनका नवजात शिशु है या जो बढ़ता हुआ बच्चा है, उसका विकास ठीक से नहीं हो रहा है, या तो शारीरिक रूप से या तो मानसिक रूप से। उसमें ज़्यादातर शिकायतें होती हैं कि बच्चे का शारीरिक विकास यानी फिज़िकल ग्रोथ नॉर्मल नहीं है, उसका जो वज़न है, उसकी जो हाइट है वो ठीक नहीं है। कई पेरेंट्स ये भी शिकायत लेकर आते हैं कि बच्चे का नॉर्मल न्यूरो डेवलपमेंटल ग्रोथ यानी मानसिक विकास उनको ठीक नहीं लग रहा है। मानसिक विकास यानी बच्चे का चलना, उठना, बैठना, सुनना, बातें करना और पेरेंट्स के साथ इंटरैक्ट करना। तो आज हम देखते हैं कि यह मानसिक और शारीरिक विकास को हम कैसे घर में पहचान सकते हैं कि ये ठीक है या नहीं ठीक है और इसके लिए हम क्या कर सकते हैं। सबसे पहले आते हैं शारीरिक विकास पे। एक इंडियन औसत बच्चे का जन्म के समय वज़न ढाई किलो के करीब होता है। ढाई किलो से कम बच्चा इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स की परिभाषा के हिसाब से एल बी डब्ल्यू बेबी या लो बर्थ वेट बेबी कहलाता है। एक औसत भारतीय बच्चे की लंबाई जन्म के समय 50 सेंटीमीटर और हेड सरकमफ्रेंस यानी सर की गोलाई या सर की माप 35 सेंटीमीटर होती है। जहां वज़न और शारीरिक लंबाई से बच्चे की फिजिकल ग्रोथ हम ट्रैक करते हैं, वहीं पर जो सर की गोलाई या सर का नाप होता है उससे हम बच्चे का मानसिक विकास आगे ट्रैक कर सकते हैं। अब आप मोटा-मोटा ये समझिए कि बच्चा अपने वज़न का दोगुना करीब पाँच से छः महीने में होगा और तीन गुना करीब एक साल में होता है। यदि बच्चे का वज़न इससे कम रफ्तार से बढ़ रहा है तो आप अपने पीडियाट्रिशियन की सलाह लीजिए। अब आते हैं बच्चे के मानसिक विकास के ऊपर। तो हमें कुछ ऐसे खतरे के संकेत या खतरे के लक्षण याद रखने हैं कि यदि बच्चा उन माइलस्टोन्स को, माइलस्टोन्स का मतलब होता है जैसे चलना, उठना, बैठना, ये सारे माइलस्टोन हैं और यह उम्र के हिसाब से बच्चे को अचीव करने रहते हैं। यदि आपका बच्चा माँ को पहचानता नहीं है, माँ को देखकर मुस्कुराता नहीं है दो महीने की उम्र तक, तो यह एक खतरे का संकेत हो सकता है। इसी तरीके से यदि आपके बच्चे ने गर्दन संभालनी नहीं शुरू करी है तीन से चार महीने के बाद भी, तो यह खतरे का घंटी हो सकता है। यदि आपका बच्चा पाँच से छः महीने के बाद भी सपोर्ट के साथ नहीं बैठ रहा है या सात से आठ महीने के बाद बिना सपोर्ट के नहीं बैठ रहा है तो यह खतरे का संकेत हो सकता है। इसी तरीके से यदि आपका बच्चा फर्नीचर को पकड़कर 11-12 महीने की उम्र के बाद भी नहीं खड़ा हो पा रहा है तो यह संकेत है कि कहीं ना कहीं कुछ मानसिक डेवलपमेंट में या मेंटल डेवलपमेंट में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। यह अगर संकेत खतरे की घंटियां जो मैंने आपको बताई, यह आप अपने बच्चे में देखते हैं तो तुरंत अपने पीडियाट्रिशियन से संपर्क करें। आपका पीडियाट्रिशियन या बाल रोग विशेषज्ञ बच्चे की गहन जांच करेगा, उसके सर की लंबाई लेगा, चौड़ाई लेगा और कुछ फिजिकल और क्लिनिकल एग्जामिनेशन के बाद जांचें कराकर यह पता चलेगा कि यह नॉर्मल है या हमें किसी एक्टिव इंटरवेंशन की ज़रूरत है।